Good morning students, I am Dr. Sarita Khandelwal from GDB Government Girls College. Students, हमने प्रीवियस लेक्चर में alpha beta unsaturated carbonyl compounds का इंट्रोडक्शन देखा था और साथ ही इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन की बात की थी। आज के लेक्चर में हम इसके आगे का पार्ट लेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। बच्चों, सी डबल बॉन्ड सी की उपस्थिति से इन यौगिकों में न्यूक्लियोफाइल के लिए रिएक्टिविटी बढ़ जाती है, मतलब न्यूक्लियोफाइल के प्रति ये ज़्यादा रिएक्टिव हो जाते हैं, लेकिन जो प्रोडक्ट का नेचर है वो सिंपल कार्बोनिल कंपाउंड से अलग होता है। फॉर एग्जांपल, यहाँ पे आपको एग्जांपल दिखाई दे रहा है इथाइल क्रोटोनेट का। इसमें जब हम nucleophile S C N, S C N का जो सी एन होता है, सी एन माइनस, ये न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करता है, इसका अटैक कराते हैं तो हमें इथाइल बीटा साइनोब्यूट्रेट मिलता है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल का अटैक डबल बॉन्ड पे हुआ है, ना कि कार्बोनिल ग्रुप पे। इसी तरह हम दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं जिसमें मैसेटिल ऑक्साइड पर C H three N H two, ये एक न्यूक्लियोफाइल है, उसका अटैक कराते हैं तो यहाँ पे भी जो अटैक होता है वो डबल बॉन्ड पे होता है और डबल बॉन्ड के बीटा कार्बन पे हो रहा है। ये अल्फा कार्बन है और ये बीटा कार्बन है, तो डबल बॉन्ड के बीटा कार्बन पे न्यूक्लियोफाइल का अटैक हो रहा है। तीसरा एग्जाम्पल हम देखें तो फ्यूमेरिक अम्ल, इस पर जब एन एच थ्री जो कि एक न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करता है तो यहाँ पे भी बीटा कार्बन पर न्यूक्लियोफाइल का अटैक हो रहा है। तो आपने इन तीनों एग्जाम्पल से एक बात देखी कि यहाँ पर जो न्यूक्लियोफाइल का अटैक है वो कार्बोनिल समूह पे नहीं हो रहा है, जबकि डबल बॉन्ड के जो बीटा कार्बन होता है उस पर होता है, जबकि कार्बोनिल समूह भी न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन देते हैं। लेकिन आप देख रहे हैं कि इन कंपाउंड में न्यूक्लियोफाइल के प्रति डबल बॉन्ड ज़्यादा रिएक्टिव हो जाता है कार्बोनिल ग्रुप के बजाय। ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि कार्बोनिल ग्रुप क्या होते हैं, वो डबल बॉन्ड के लिए एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप का काम करते हैं, मतलब डबल बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन को खींच लेते हैं, जिससे क्या होता है कि जो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के बीटा कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, इसीलिए न्यूक्लियोफाइल का अटैक होता है वो कार्बोनिल समूह पर ना होकर कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के बीटा कार्बन पे होता है। आपने देखा था ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होती है, जब ये डबल बॉन्ड यहाँ मूव करता है और ये ऐसे मूव करता है तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ जाता है और इसी पॉजिटिव चार्ज पे न्यूक्लियोफाइल का अटैक होता है। तो ये तो हो गया कि किस तरह से आपने देखा कि अगर कार्बोनिल समूह के साथ अल्फ़ा बीटा पोजीशन पर डबल बॉन्ड उपस्थित हो तो किस तरह से एक तो रिएक्टिविटी भी चेंज हो जाती है और नेचर ऑफ प्रोडक्ट भी चेंज हो जाता है। लेकिन आप ये ध्यान रखिए कि जो अगर हम अल्फ़ा बीटा अनसेचुरेटेड एल्डिहाइड लेते हैं तो उसमें अगर हम न्यूक्लियोफाइल का अटैक करवाते हैं तो वो कार्बोनिल समूह पर ही होता है, क्योंकि एल्डिहाइड होते हैं अल्फ़ा बीटा अनसेचुरेटेड एल्डिहाइड में कार्बोनिल समूह ही ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं न्यूक्लियोफाइल के प्रति।
अब हम बात करेंगे मैकेनिज्म की। सबसे पहले हम देखते हैं कि फर्स्ट स्टेप में आपने, जैसे मैंने अभी प्रीवियस स्लाइड में बताया था, इस तरह से डबल बॉन्ड मूव करता है, बीटा कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आ जाता है और न्यूक्लियोफाइल उससे जुड़ जाता है, तो आपकी ये स्ट्रक्चर बन जाएगी। फिर ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज वापस मूव करता है और इस कार्बन पे नेगेटिव चार्ज आ जाता है, तो ये एक रेजोनेंस हाइब्रिड बन जाता है। आपने देखा कि इस कार्बन पे नेगेटिव चार्ज आया तो सेकंड पद में जो सेकंड पद में क्या होता है, इस ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज होता है और ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज होता है वो स्टेबल स्टेट होती है, तो H plus पहले यहाँ जुड़ जाएगा, इनॉल फॉर्म मिलेगी, इनॉल फॉर्म कीटो फॉर्म में परिवर्तित हो जाएगी और फाइनली हमको ये प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो आपने देखा था जो हमने तीन एग्जाम्पल देखे थे उसमें इसी मैकेनिज्म के आधार पे प्रोडक्ट बनाए गए थे। तो आपने देखा कि किस तरह से जो बीटा कार्बन होता है उस पर न्यूक्लियोफाइल का अटैक होता है, मैकेनिज्म से उससे समझा और साथ ही देखा कि सबसे पहले तो इनॉल फॉर्म बनती है और फिर इनॉल फॉर्म कीटो फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। मैंने प्रीवियस स्लाइड में भी बताया था कि जो कीटो फॉर्म होती है वो इनॉल फॉर्म से ज़्यादा स्टेबल होती है, यही कारण है कि जो इनॉल फॉर्म है फाइनली वो कीटो फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। तो बच्चों हमने न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन के भी एग्जाम्पल और मैकेनिज्म की बात कर ली। अब हम इलेक्ट्रोफिलिक और न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन का कंपैरिजन करेंगे। हमने देखा कि अल्फ़ा बीटा Unsaturated कंपाउंड होते हैं वो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन और न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन दोनों देते हैं। हम देखते हैं इनका कंपैरिजन। फर्स्ट, दोनों ही जो रिएक्शंस होती है वो दो स्टेप में संपन्न होती है, वो आपने देखा था दो स्टेप थी। फिर दोनों में ही जो फर्स्ट स्टेप होती है वो रेट डिटर्मिनिंग स्टेप होती है। दोनों में ही जो इंटरमीडिएट आयन बनता है उसकी स्टेबिलिटी से ही जो कंपाउंड है उसकी रिएक्टिविटी और नेचर ऑफ प्रोडक्ट डिसाइड होता है, ठीक है। और दोनों ही जो इंटरमीडिएट आयंस बनते हैं उनका स्टेबल उनकी स्टेबिलिटी होती है वो चार्ज के डीलोकलाइजेशन पे, आयन के विस्थानीकरण पर डिपेंड करती है। जितना चार्ज का डीलोकलाइजेशन होगा उतना ही ज़्यादा स्टेबिलिटी होगी। और ध्यान रखिए जब मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पे नेगेटिव चार्ज आता है और लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव पे पॉजिटिव चार्ज आता है वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर स्टेबल होती है। लेकिन अगर मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पे पॉजिटिव चार्ज आ जाए, जैसे अगर ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज आ जाए तो वो जो कंडीशन होती है वो अनस्टेबिलिटी की तरफ इशारा करती है। अब ये तो हमने समानता देख ली, लेकिन इनमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण असमानता भी है, डिफरेंस भी है। आप देखेंगे कि जब इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन होता है तो जो इंटरमीडिएट आयन बनता है वो पॉजिटिव होता है, और जो जब न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन होती है तब इंटरमीडिएट आयन नेगेटिव होता है। ये देखिए, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है। ये बहुत बड़ी आ, आ, समानता है जो कि इलेक्ट्रोफिलिक और न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन में देखने को मिलती है।
अब आप देखिए कि जो फर्स्ट है, जब इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन होती है तब पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि अगर कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जुड़ा हुआ है तो क्या होगा, स्टेबिलिटी जो रिएक्टिविटी कम हो जाएगी। और अगर इसमें नेगेटिव चार्ज आ रहा है तो अगर इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप जुड़ा हुआ है तो भी क्या होगी, रिएक्टिविटी कम हो जाएगी। ठीक है, तो ये हो गई comparison of electrophilic addition reaction और न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। अब हम कुछ important alpha beta unsaturated carbonyl compound की स्टडी करेंगे, जिसमें सबसे पहले है एक्रिलएल्डिहाइड, Acroline या टू प्रोपेनॉल। मतलब ये तीनों कंपाउंड है, उसका एक ही, ये एक ही कंपाउंड के तीन नाम है और इसका जो फॉर्मूला होता है वो ये होता है। ये तीन कार्बन वाला अल्फा बीटा Unsaturated एल्डिहाइड है। इसे Acroline इसका काफ़ी फेमस नाम है और इससे पॉलीमर का भी निर्माण किया जाता है। तो ये है हमारा सबसे पहला अल्फ़ा बीटा Unsaturated कंपाउंड जिसकी हम इस डिटेल में स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम Acroline के मेथड ऑफ प्रिपरेशन देखते हैं। सबसे पहले जो फर्स्ट मेथड आता है उसमें ग्लिसरॉल। बच्चों ये ग्लिसरॉल का फॉर्मूला होता है जिसमें तीन कार्बन होते हैं और तीनों कार्बन से OH जुड़े रहते हैं, ये ग्लिसरॉल होता है। इसका जब डिहाइड्रेशन किया जाता है के एच एस ओ फोर की प्रेजेंस में, डिहाइड्रेशन मतलब निर्जलीकरण, मतलब वाटर मॉलिक्यूल का निकलना, डिहाइड्रेशन किया जाता है तो सबसे पहले तो ये इंटरमीडिएट बनता है और फिर इसके रीअरेंजमेंट से आपको Acroline की प्राप्ति होती है। आपको यहाँ दिखाया गया है कि कौन से, किस तरह से दो वाटर मॉलिक्यूल निकल रहे हैं। तो जो पहला मेथड है वो है ग्लिसरॉल के के एच एस ओ फोर की प्रेजेंस में डिहाइड्रेशन से Acroline का निर्माण। दूसरे मेथड में एलाइल अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करवाया जाता है। यह है बच्चों एलाइल अल्कोहल, इसका जब oxidation M N O two की प्रेजेंस में कराया जाता है तो Acroline बनता है। तीसरा मेथड है वो Acroline के इंडस्ट्रियल सिंथेसिस का मेथड है। इसमें जो प्रोपीन, प्रोपीन होता है उसकी सहायता से Acroline का निर्माण किया जाता है। इसमें प्रोपीन का ऑक्सीडेशन किया जाता है। Oxidation C U two O A L two O three की प्रेजेंस में 350 डिग्री सेंटीग्रेड पर किया जाता है। तो इन रिएजेंट की प्रेजेंस में जब प्रोपीन का ऑक्सीडेशन किया जाता है तो Acroline की प्राप्ति होती है। Acroline के इंडस्ट्रियल सिंथेसिस का एक और एग्जाम्पल है जिसमें कि एसिटल्डिहाइड और फॉर्मेल्डिहाइड की रिएक्शन करवा के Acroline बनाया जाता है और ये reaction L I three P O four की प्रेजेंस में होती है, लिथियम फॉस्फेट उत्प्रेरक की। तो ये जो लास्ट तीसरा और चौथा मेथड है ये इंडस्ट्रियल सिंथेसिस ऑफ Acroline है, जिसमें कि प्रोपीन या एसिटल्डिहाइड के ऑक्सीडेशन से Acroline का निर्माण किया जाता है। अब हम इसकी प्रॉपर्टीज़ की बात करें तो Acroline होता है वो कलरलेस होता है और बहुत ही इंटेंस स्मेल वाला एक लिक्विड होता है जिसका बॉइलिंग पॉइंट 52 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इसकी जो वेपर होती है वो तीव्र अश्रुकारी होती है, मतलब उसमें स्मेल आने लग, वो अगर उसको गैस को हम वाष्प को के बीच में चले जाएं तो हमें आंखों में से आंसू आने लगेंगे। ये एक अनस्टेबल कंपाउंड होता है और शीघ्र ही पॉलीमर हो, इसका निर्माण हो जाता है पॉलीमराइज होके एक सफ़ेद रंग के ठोस पदार्थ का। मैंने जैसे कि ऊपर ही बता दिया था कि Acroline से पॉलीमर का निर्माण किया जाता है, तो ये पॉलीमर का भी निर्माण आसानी से कर लेता है। चूँकि ये एक अनसैचुरेटेड एल्डिहाइड है तो इसमें है ना एल्कीन और एल्डिहाइड दोनों के गुण पाए जाते हैं, ये दोनों की रिएक्शन देंगे तो हम देखते हैं कि ये किस प्रकार की केमिकल रिएक्शन दे सकता है। एल्कीन के समान रिएक्शन, सबसे पहले हम वो रिएक्शंस की बात करेंगे जो एल्कीन के समान होती है या एल्कीन के बिहेवियर से सिमिलरिटी रखती है। सबसे पहली रिएक्शन है ये ब्रोमीन जल को कलरलेस कर देता है। अनसेचुरेशन को टेस्ट करने का एक मेथड होता है जिसमें ब्रोमीन जल को अगर कोई हाइड्रोकार्बन ब्रोमीन जल को अन कलर उसका रंग उड़ा देता है तो इसका मतलब अनसेचुरेशन प्रेजेंट है। ब्रोमीन जल का पीला सा रंग होता है, अगर अनसेचुरेशन प्रेजेंट है तो ब्रोमीन जल का कलर डिसअपियर हो जाता है। तो ये देखा गया है कि Acroline भी ब्रोमीन जल का कलर उठा उड़ा देता है, तो इसका मतलब इसमें डबल बॉन्ड पाया जाता है। जब इसमें हाइड्रोजन ब्रोमाइड की रिएक्शन कराई जाती है तो इसमें एच बी आर का एडिशन हो, करवाया जाता है, तो इसमें ना एंटी मार्कोनिकोव नियम से रिएक्शन होती है, जो कि मैंने प्रीवियस स्लाइड में बता दी थी, और ऐसा सी एच ओ की प्रेजेंस के कारण होता है। ये रिएक्शन एंटी मार्कोनिकोव के अकॉर्डिंग होती है और इसकी पूरी मैकेनिज्म हमने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर ली थी, ठीक है। फिर ब्यूटाडाइन के साथ ये डायल्स एल्डर रिएक्शन देता है। बच्चों ये काफ़ी फेमस रिएक्शन होती है जो कि आप हायर क्लास में पढ़ेंगे। अभी आप यहाँ पे ये देख लीजिए कि ये डायल्स एल्डर रिएक्शन होती है जिसमें Acroline का एडिशन वन थ्री ब्यूटाडाइन के साथ होता है और one two five six tetrahydrobenzaldehyde का निर्माण होता है, ठीक है। ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड, ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड और हाइड्रोजन परऑक्साइड के साथ क्रिया कराने पर ये इसका हाइड्रोक्साइलेशन हो जाता है और फिर फर्दर इससे ग्लिसराल्डिहाइड बनता है रिडक्शन के द्वारा। आप देखिए सबसे पहले हाइड्रोक्साइलेशन हुआ, फिर इसका रिडक्शन करवाया तो हमें ग्लिसरल्डिहाइड मिला। आपको पता है इस ग्रुप का रिडक्शन होता है तो C H two O H मिलता है, तो सिंपल रिडक्शन से हमें ग्लिसरल्डिहाइड का निर्माण हो जाता है। इसकी ओजोनोलाइसिस भी कराई जा सकती है, जिस तरह एल्कीन ओजोनोलाइसिस देते हैं ये भी ओजोनोलाइसिस रिएक्शन देते हैं और इसकी ओजोनोलाइसिस से फॉर्मेल्डिहाइड फॉर्मिक एसिड का निर्माण होता है। तो ये जो पांच रिएक्शन थी ये इसकी एल्कीन की प्रेजेंस को बताते हैं, एल्कीन के साथ समानता को बताते हैं। अब हम एल्डिहाइड समूह की रिएक्शंस की बात करेंगे।
सबसे पहले हाइड्रोजन साइनाइड के साथ रिएक्शन करके साइनोहाइड्रिन बनाता है, फिर फिनाइल हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करके फिनाइल हाइड्रोजन बनाता है, एल्युमिनियम सिल्वर नाइट्रेट से रिड्यूस हो जाता है और सिल्वर मिलर बनाता है। रिडक्शन भी होता है एल्युमिनियम आइसोप्रोपोक्साइड के साथ मीरवाइन पॉन्डर ऑफ वर्ले रिडक्शन हो जाएगा और एलाइल अल्कोहल का निर्माण होता है। बच्चों ये सारी रिएक्शन जो एल्डिहाइड के समान रिएक्शन है वो एल्डिहाइड की रिएक्शंस में मैंने डिटेल में विद मैकेनिज्म बता दी थी। तो यहाँ पे मैं सिर्फ आप प्रोडक्ट देखिए, लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड या N A B H four के साथ रिडक्शन कराने पर इसका जो एलाइल अल्कोहल का निर्माण होता है। लेकिन अगर सोडियम अमलगम के साथ रिडक्शन कराते हैं तो डबल बॉन्ड का भी रिडक्शन हो जाता है और हमें वन प्रोपेनॉल की प्राप्ति होती है। देखिए लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड के रिडक्शन तो एल्काइल अल्कोहल का निर्माण होता है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड और N A B H four होता है, ये डबल बॉन्ड को रिड्यूस नहीं करते हैं, तो इनकी प्रेजेंस में तो डबल बॉन्ड पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। लेकिन सोडियम अमलगम के द्वारा रिडक्शन कराया जाता है तो ये डबल बॉन्ड को भी रिड्यूस करते हैं और हमें फाइनल प्रोडक्ट के रूप में वन प्रोपेनॉल मिलता है। जब मैग्नीशियम अमलगम के साथ इसकी रिएक्शन कराई जाती है तो इसके जो दो मॉलिक्यूल होते हैं उनका एडिशन हो जाता है और रिड्यूसिंग प्रोडक्ट बनता है, वो कि जो कि होता है hex one five diene three four diol. तो ये भी पिनिकॉल रिडक्शन है जो कि डिटेल में मैं पढ़ा चुकी हूँ। तो ये सारी जो रिएक्शन है वो सारी रिएक्शन एल्डिहाइड की थी। अब पांचवी रिएक्शन देखते हैं एल्डिहाइड की, जो कि टिशंको रिएक्शन है, जिसमें दो मॉलिक्यूल Acroline के आ, आपस में रिएक्शन करते हैं। एक मॉलिक्यूल का ऑक्सीडेशन और एक मॉलिक्यूल का रिडक्शन होता है। ऑक्सीडेशन से एक्राइलिक एसिड का निर्माण होता है, जबकि रिडक्शन से एलाइल अल्कोहल का निर्माण होता है। ये जो एसिड और अल्कोहल बनते हैं ये आपस में रिएक्शन करके एस्टर का निर्माण कर लेते हैं। टिशंको रिएक्शन पहले भी मैंने बताई थी, ये एल्डिहाइड के कंडेंसेशन की रिएक्शन है। तो इसमें एलाइल अल्कोहल और एक्राइलिक एसिड का निर्माण होता है जो कि एस्टर का निर्माण कर लेते हैं। इसके संबंध में एक और महत्वपूर्ण Acroline के संबंध में एक महत्वपूर्ण बात यह है कि Acroline है ना एल्डिहाइड के समान एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन नहीं देता है। ये डिफरेंट रिएक्शन है एल्डिहाइड के। ऊपर की पांचों रिएक्शन तो एल्डिहाइड के समान थी, लेकिन एल्डिहाइड के समान ही एल्डोल कंडेंसेशन नहीं देता है। अब देखिए रिएक्शन कैसे होती है। जब बेस की प्रेजेंस में इसका कंडेंसेशन कराया जाता है तो फॉर्मेल्डिहाइड और एसिडल्डिहाइड बनता है। इसकी मैकेनिज्म की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले बेस का अटैक होगा एज अ न्यूक्लियोफाइल इस कार्बन पे डबल बॉन्ड ऐसे मूव करेगा, आपका ये प्रोडक्ट बन जाएगा, ठीक है। फिर इस प्रोडक्ट का प्रोटोनेशन हो जाएगा, ये नेगेटिव उस पर एच प्लस आके जुड़ जाएगा, आपका ये बन जाएगा।
ठीक है, अब जो ओ एच माइनस है वो बेस की तरह काम करेगा और इस ओ एच से एच प्लस ले जाएगा, तो आपका ये प्रोडक्ट बन जाएगा। ये तो एसिड बेस रिएक्शन की स्टेप हो गई। यहाँ पे जो बेस ओ एच माइनस था वो न्यूक्लियोफाइल की तरह काम कर रहा था और यहाँ पे वो किसकी तरह काम कर रहा है, बेस की तरह, और इस ओ एच से प्रोटॉन को ले जाएगा। आपका ये इंटरमीडिएट बन गया। ठीक है, फिर क्या होगा, इसमें रीअरेंजमेंट होगा, ओ माइन ऑक्सीजन पे जो नेगेटिव चार्ज है वो शिफ्ट होगा और जो ये वाला बॉन्ड है ये टूट जाएगा। इस बॉन्ड के टूटने की वजह से फॉर्मेल्डिहाइड और एसिटल्डिहाइड का निर्माण होता है। तो इसमें क्या होता है कि जब इसकी रिएक्शन बेस की प्रेजेंस में कराई जाती है तो एल्डोल के समा एल्डोल कंडेंसेशन नहीं होता, बल्कि जो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड होते हैं वो बॉन्ड टूट जाते हैं और आपको फॉर्मेल्डिहाइड और एसिटल्डिहाइड बनता है। तो ये हो गई इसकी एक लास्ट रिएक्शन। बच्चों ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है क्योंकि ये थोड़ी डिफरेंट रिएक्शन है एल्डिहाइड ग्रुप से, इसको अच्छे से देख लेना इसकी मैकेनिज्म को। अब हम बात करते हैं इसके यूजेस की। एलाइल अल्कोहल की सिंथेसिस में इसका यूज़ किया जाता है, इससे कीटनाशी पदार्थ मतलब फर्टिलाइजर्स बनाए जाते हैं। मिथाइल क्लोराइड जैसे रेफ्रिजरेंट का पता लगाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है और इसका प्रथम विश्व युद्ध में अश्रु गैस के रूप में भी इसका यूज़ किया जाता है। आँसू लाने के लिए इस गैस का यूज़ किया जाता है, Acroline का यूज़ किया जाता है। तो ये तो था अल्फ़ा बीटा Unsaturated कंपाउंड में सबसे पहले जो हमने पढ़ा वो था Acroline. नेक्स्ट जो कंपाउंड होगा वो होगा क्रोटोन एल्डिहाइड, जिसे कि ट्यूब्यूटेनॉल कहते हैं, ट्यूब्यूटिनेल भी कहते हैं। इसे हम नेक्स्ट लेक्चर में लेंगे। Thank you so much students.